नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत यूट्यूब चैनल मंडी भावराज में। मैं दिनेश चंद पाटीदार। और दोस्तों, कल जो किसानों का प्याज बिका है वो एक रुपये किलो भी बिका है neemuch mandi में। काफ़ी दुख की बात है किसान भाइयों। एक और जहां किसान नए कृषि कानून बिल का लेकर दिल्ली में किसान आंदोलन कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर मध्य प्रदेश के नीमच में किसान प्याज की मार झेल रहे हैं। मंडी में आने वाले किसानों को उनकी प्याज का सही मूल्य किसानों को नहीं मिल पा रहा है। इसके साथ ही किसानों को पाँच रुपये प्रति किलो से लगा कर के ज़्यादा से ज़्यादा बीस रुपये प्रति किलो तक ही उन्हें भाव मिल रहा है। लिहाजा किसान परेशान और निराश ही दिखाई दे रहे हैं। यही नहीं, नीमच कृषि उपज मंडी में एक किसान का प्याज का ढेर महज एक रुपये प्रति किलोग्राम से बिका है। तो किसान भाइयों, गौरतलब है कि इस कड़ाके की ठंड में किसान दूर दराज से नीमच कृषि उपज मंडी में अपनी प्याज बेचने के लिए पहुंच रहे हैं। इस कड़ाके की ठंड में उन्हें नवंबर लगाने के लिए एक दिन पूर्व ही मंडी पहुंचना पड़ता है। किसान रात भी मंडी में गुजारते हैं, लेकिन उनके बाद भी किसानों को निराशा ही हाथ लग रही है। सादी पर्ची थमा दी गई थी। जिस किसान का प्याज एक रुपये किलो बिका है, उसे नीलामी के दौरान मंडी की पर्ची तक नहीं दी गई, बल्कि किसान को सादी पर्ची थमा दी गई। इससे जाहिर होता है कि किसानों के साथ किस तरह से छलावा और धोखा किया जा रहा है। भाड़ा तक नहीं निकल पा रहा है किसानों का। तो वहीं मंडी में आने वाले किसानों का कहना है कि खेत में एक बीघा के अंदर प्याज बोने पर पच्चीस से तीस हज़ार रुपये तक का खर्चा आता है। उसके बाद जब उस प्याज को मंडी में बेचने के लिए लाते हैं तो उसका भाड़ा तक भी नहीं निकल पाता है। तो किसानों का भी यह भी कहना है, देश में पेट्रोल डीजल के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं, फिर भी कृषि कार्य में पेट्रोल डीजल का इस्तेमाल ट्रैक्टर में किया जाता है तो किसान को हमेशा नुकसान ही होता है। ज़्यादा पैदावार की वजह से ये स्थिति बन रही है किसान भाइयों। तो मंडी इंस्पेक्टर समीर दास जी कहते हैं कि नासिक और गुजरात के साथ अन्य राज्यों में प्याज का उत्पादन ज़्यादा होने की वजह से प्याज के दाम कम हुए। इस वजह से किसानों को औसत बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल से लगा करके ऊपर में दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल तक के भाव मिल रहे हैं। तो ये थी किसान भाइयों neemuch mandi की एक रिपोर्ट, जो कि कल तेईस दिसंबर 2020 को एक किसान का प्याज एक रुपये प्रति किलोग्राम भी बिका है। तो किसान भाइयों, किसानों को काफ़ी नुकसान हो रहा है और सरकार द्वारा काफ़ी प्याज आयात किया जा रहा है और इकतीस जनवरी तक ढील दी गई है। तो काफ़ी नीचे प्याज के भाव आ चुके हैं और लागत मूल्य भी नहीं निकल रहा है। और किसानों का जो प्याज है अभी वर्तमान समय में जो निकल रहा है वो थोड़ा कच्चा भी प्याज है, तो उसको स्टोर भी नहीं किया जाता है, जा सकता है, रोका भी नहीं जाता है, क्योंकि प्याज एक सब्जी के अंदर आता है और बहुत ही जल्द ख़राब हो जाता है।
अगर अच्छी बेस्ट और सुपर क्वालिटी का प्याज, सूखा प्याज होता है तो उसको स्टोर करके रोक लिया जाता है, लेकिन इस प्याज को रोकना नामुमकिन है, जिसके कारण अगर सरकार इस पर कुछ एक्शन लेती हैं और प्याज निर्यात को बंद करती हैं और आयात को बंद करती हैं और निर्यात को अगर चालू करती हैं तो किसानों का इसका पूरा पूरा लाभ मिल सकता है। तो किसान भाइयों, आप भी थोड़ा ट्विटर पर ट्वीट करें और कृषि मंत्री से डिमांड करें कि भाई प्याज के निर्यात को तुरंत खोला जाए और आयात को बंद किया जाए, जिससे कि सभी किसानों का अच्छे से भला हो सके। हम भी ट्विटर हैंड पर ट्वीट लगातार करते रहते हैं और कृषि मंत्री तक हम ये पूरी जानकारी लगातार पहुंचा रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो किसान भाइयों, वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। जय जवान, जय किसान, धन्यवाद।